दोस्तो नमस्कार इस नए ब्लॉग में आपका स्वागत है और आज मैं आप सबों को लिए चलता हूँ संजे वनवाटिका जो की संजे पार्क के नाम से काफी फेमस है और ये अंबिकापूर में इस्तीते का या काफी लोग भूमने के लिए आते हैं ये बहुत ही सुंदर प कि अख स्प्राइब को अग्या है और शाखी प्था भूमने काफी प्रोग में आप से हो वाग प्यों नाट्स नाटई प्रूमने काफी लोग जभ है और दो ये बहुत है हुआ करते हैं झाल झाल जैदको चाओ। कर दो कर दो कर दो भी चूज कर दो जर्आ में पूला का दो कर दो को दो कर दो कर दो नहां है पर लोको पाइलट गाइब दिखाई दे रहे हैं अब देखते हैं कि ये ट्रेन कितना बजे निकलती है किस स्टेशन से किस स्टेशन तक जाती है कौन-कौन स्टेशन में रुखती है सेरनू किस में बैठ होगे किस में बैठ होगे हैं वो वाले में बैठ होगे हैं हम लोग ट्रेन में बैठने का तैयारी कर रहे हैं और ये देखिए मेरे लिए भी जगा रखिएगा सिनैन और ये सिनैन और सेरना को देख सकते हैं ट्रेन में बैठ गये हैं और इंतिजार कर रहे हैं कब गाड़ी चलेगी हमारी ट्रेन कब चलेगी आप देख सकते हैं ट्रेन बता सुना हूं ट्रेन पंचर हो गई है और आज ये ट्रेन नहीं चल रही है चुकि कुछ गरवडिया हो गई है हम लोग और एक दिन आये थे उस दिन भी ट्रेन नहीं चल रहे थी और ये ट्रेन का रूट है ऐसे करके चार तरफ से घूम के फिरिधा सापटरी कि छोटा सा जगह है लेकिन बहुत खुबसूरती से सजाया गया है सभी लोग मजे ले रहे हैं वीडियो बना रहे हैं अब मैं आपको कहीं और दूसरे जगह लेके चलता हूं सभी लोग मस्तिक मोड़ में आप देख सकते हैं कोई जूला जूल रहे हैं को स्लैडिंग कर र दिश और यहीं स्टेशन के बगल में पावजी दही बाड़ा यहां पर एक छोटा सा एक ठेला भी है और भाईया कुछ-कुछ यहां बेच रहे हैं समोसा चाट और एक ग्रेट चार्ट सेंटर यह हलाकि अभी बंद दिख रहा है इस पर एक कदुका लोग दिखाए दे रह सकती है तो लोग घुमने का अनंद लेते काफी लंबी है वहां भी दिखा रहा था उधर दूर तक जाती है और वहां नीचे अनिमल आप देख सकते हैं यह हाथी का स्टैच्यू है और पीछे लायन है टैगर है ऐसे यह ट्रेन का रास्ता है आप पट्री देख सकते हैं जाए ने ले पा रहे हैं ट्रेन के जूला वगरह है और यह पट्री है वह लोग आ आ गये हैं प्रास में पट्री यहां पर भी है यह चारो तरफ से ट्रेन जाथे प्रिखा रहा हूं यह दिखे लुह का अंगल से बना हुआ बहुत ही मजबूती से यह रास्ता गई है और किसी पे लोग भ्रह्मन करते हैं हम लोग जा चुछ देखाओं आपको दिखाने जा रहो यह बढ़ा करते हैं यह देखे पेड़ पे कुछ मटके टैप से लटका हुआ है और यहां से मुझे लगता है यहां से काफी अनिमल वगर भी है जो मैं आपको दिखाऊंगा आप मेरे साथ बने रहे हैं यह वनो शधी शंग्राहले वन से क्या-क्या आउशधी यहां पर बनता है शंग्राहले किया गया है उसका यहां पर स्टोर किया गया है बहुत ही खुबशूरत पंची दिखाने वाला हूँ यह देखिए मौर हलाकि यह भी सुस्त पड़ा हुआ है यह जब पंक फैलाते हैं तो बहुत ही खुबशूर कि दिखता है है मैं आपको काफी करीब से दिखा रहा हूँ मौरे मोर है मोर नहीं है चाहिए मिल्क प्ता प्ता नहीं है और एक मौर वहाँ lesser है मैं आपको करीब से दिखा रहा हूं यह मौर देखिए यह फंक सोड़ा सा पहला यहां काफी मौर और मौर नहीं है यहां पर आपको दिख रहे होंगे तोर नहीं है बहुत शुंदर ना जा रहा है देखो दूसरे, दूसरे है यह लकी दिख रहे है यह भगल में व्याजाम शाला आप देख सकते हैं आपको लिए चलता हूं, बहुत ही सुन्दर मजारा दिखाने के लिए इस तो सारे हीरन यहां पर हम लोगों मुझे देखके सब डर रहे हैं, सोच रहे कि यह कौन है, कहां से आया है, क्यों आया है, देखे सभी कान खड़े करके सब मेरे को ही देखे जा रहे हैं, मैं सोच रही कि यह कौन है क्यों आया है मैं आपको और आगे लिए चलता हूं बहुत सारे हिरन है यहां पर कि बाड़ा में कभी दूर तक बाड़ा है देखे उधर भी हिरन ही है काफी हिरन है कि आप देख सकते हैं कि इसमसें बाड़ा बना हूआ है कि इसमें किस हिसाब से एज के अनुसार तिक में कुछ रही हरन को आगे और मैं कि दिखाता हूं और कि यह यहां आपको दिखाया है था कि वहां से ये चड़ने के बाद यहां पे उतरते 24 और ऊपर से नाजारा काफी सुन्दर दिखता है और यहां पे एक अंकल बैठे हुए हैं जो शायद टिकट चेक करते होंगे और यह छोटा सा तलाप आप देख सकते हैं हलागी बोर्टिंग अभी नहीं हो रही है कोई पुराना सा बोर्ट वहां पे दीख रहा है अब बंद पड़ी है और अंकल ही बता पाएंगी इसके बारे में यह अंकल क्या है घूम के आते हैं इसका नाम ट्रेल है ट्रेल है केनापी ट्रेल अचा केनापी ट्रेल इस चड़के घूमने के लिए बना हुआ है और यहां लिखा हुआ भी है केनापी ट्रेल पेड में लगा प्रतिव एक ती फाइब रुपीज और यहां पे चड़के जैसे बता रहें अंकल इस पर घूमते हैं और यह रोड कहा जाती है अंकल अचा राजपूर वाली रोड है तो अध्या आगे बरते जा रहा हुआ और पता्निया और क्या-क्या है मैं आपको जो भी मील रहा है मैं आपको दिखाते चलते हैं यहां से पता नहीं क्या-क्या शुरुवात होती है हलाकि यह कुछ टर्की लिखा हुआ है यह आप देख सकते हैं मैं बढ़ा करके दिखाता हूँ हलाकि अंधेरा है तो दिखने रहा होगा और यह कबुत्तर यह खर्गोष आपको बढ़ा करके दिखा रहा हूँ खर्गोष काफी खर्गोष है यहां पर वाइट कलर ब्लाइक कलर यह चोटा खर्गोष यहां पर अंधेरा करन शायद आपको दीखने रहा होगा और यहां पर हन्स आप देख सकते हैं हन्स दिखाई दे रहा है यह हन्स है दो हन्स है और यहां पर चिडिया कबुत्तर कोका टेल यह कबुत्तर का ही सोता का कोई प्रकार है मैं आपको बढ़ा करके दिखा रहा हूँ कफी सुन्दर दिख रहा है यह लवबड है सुन्दर सा आप देखें लवबड बोलते हैं और यह जो लास्ट में है बजरी का वो अंदर में घुस गया है तो आपको साथ है निदे रहा होगा और अंधेरा भी है फिर मैं आगे लिए चलता हूँ अप लोग को यहां पर कुछ स्पेस है कैंटी ने जैसे मैं सुरवात में दिखाए था यहां पर जहां से हम लोग गए थे सुरवात किये थे फिर वहीं आके यह ट्रेन आप देख सकते हैं हम लोग से घूम के इस तरब से यहां से हम लोग आए हैं और यह फिर से यहीं पर हम लोग आ गये हैं चल चड़ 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 चड़ो ना एक भीड़ हो गया जम्प गुड़ जम्प और यह आप देख सकते हैं सिनैन और से रेना दोनों मिक्की माउस जूला दे मजे ले रहे बेरी गुड़ हाँ पकड़के कीच रहे हैं कि अधरो पेले शूल पेलो तुम्हें रहे हैं कि अधर जो दाय तरफ है इधर बहुत सारे जंगली जानवर हैं और यह ओपन जीम भी लगा हुआ है बहुती अच्छा एक पार्क है जो लोग अब जा भी रहें कि ठंड का समय है और अंधेरा होने वाला है यह लोग दीन से ही आये होंगे इंजोई कर रहे होंगे हम लोग चुकी लेट से आये हैं और इधर भी छोटा मोटा कुछ कुछ बना हुआ है देख सकते हैं बच्चे लोग खुब आनव ले रहे हैं मस्ती कर रहे हैं यहां भी बहुत सारे जूले लगे हैं अलग अलग तरह की जूले हैं बड़े लोग भी यहां पर देखे कुछ जूए कर रहे हैं यहां पर भी मैं गया था वह जंपिंग तो वहां पर बच्चे लोग का क्वाइस यह था कि हम लोग मिक्की माउस वाले पर ही जूलेंगे आम लोग फिर यहां आगे यहां समय वापस अभी निकल रहा हूं यह कैंटीन के बगल से होते हुए यह यह यहां भी बच्चों को खेलने की रवस्ता है जूला है और आप देख सकते हैं बच्चे लोग इंजॉय कर रहे हैं मज़े कर रहे हैं और मैं अब इस दर और छोटे-छोटे कुछ कुछ है बच्चे की खास खेलने की वर्थ था जैसे बच्चे लोग यहां पर जूल रहे हैं इंजॉय कर रहे हैं और फिर मैं वापस जा रहा हूं यह गेट आ गया है बस मैं यह गेट से निकलूंगा और यह हम लोग फिर से वापस जा रहे हैं चली बहुत बहुत शुक्रिया आप लोग